अशोक सम्राट भवन जो बारह बरस से लंबित था, रेट रिवाइज करा करके पुनः टेंडर निकलवाया। अशोक सम्राट भवन हुआ, स्टेडियम हुआ, का बस स्टैंड हुआ, सारा काम जोर शोर से वहाँ लगा हुआ है।
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं ek news24. हमारे साथ मौजूद हैं टिकारी विधानसभा के विधायक अनिल शर्मा जी। अभी अगर बात की जाए तो टिकारी विधानसभा में देखी जाए तो बेलहड़िया से लेकर के डुमरसन की जो सड़क की स्थिति जो है काफ़ी खराब है। यहाँ तक कि कुछ दिन पहले एक बच्चे का भी एक्सीडेंट हो गया था। आपने भी ये भरोसा दिया था कि एक से दो महीने के भीतर सड़क की कार्य जो है शुरू हो जाएगी, लेकिन अभी तक नहीं हुए हैं। लोग काफ़ी परेशान हैं, क्या कहेंगे?
ठीक है, आपका कहना सत्य है और बहुत ही ख़राब हो गया रोड। इसमें चार पांच रोड और है, धनछुआ का है, सरबहदा का है, वहाँ का है। तो यह तो आज के एक साल पहले टेंडर हो जाता। प्रशासनिक स्वीकृति वगैरह सब हो करके और ग्रामीण कार्य विभाग में जब लंबित था टेंडर के लिए, तो उसी समय ग्रामीण कार्य विभाग में आग लग गई थी, जिसके कारण फिर नए सिरे से शुरुआत हुआ। तो विभागीय काम जानवे करते हैं, यहाँ फिर से डीपीआर बनाना, फिर सर्वे करना, फिर से नया रेट तय करना, और सब पदाधिकारी मिलते मिलते लगा दिए एक साल। इधर प्रशासनिक स्वीकृति हो गया है, मैं समझता हूँ दो तीन दिनों के अंदर टेंडर निकल जाएगा।
दो तीन दिन के अंदर। नया टिकारी नगर पंचायत से नगर परिषद बना, लेकिन अभी भी विकास की रफ्तार जो है काफ़ी धीमी है। नल जल की सुविधा भी लोगों को नहीं मिल पा रहा। गर्मी के मौसम भी अब समाप्त होने के हैं, लेकिन लोग पानी से काफ़ी परेशान। किस प्रकार से इसके लेकर के कार्य कर रहे हैं?
देखिए, <clears throat> नगर परिषद पिछले एक आध वर्ष तक भंग था, तो सब जिलाधिकारी गया के बहुत ही लोकप्रिय और बहुत अच्छा पदाधिकारी हैं, और उन्होंने उनसे जो हमने आग्रह किया क्षेत्र में विकास के लिए, उनका काफ़ी सहयोग रहा और काफ़ी रोड वगैरह जितना गली नली है बना है। चार गो मेजर रोड मेरे यहाँ ख़राब है, तीन रोड का प्रधान सचिव से मिल करके खुद हमने दिया और प्रधान सचिव ने तुरंत सर्वे करा के डीपीआर मंगवाया। अभी डीपीआर बन कर के आ गया है टाउन का, एक रोड का नहीं बना है जिसका आवेदन मैं फिर तैयार कर लिया हूँ। और कल परसों, आज रविवार है, कल परसों हम निश्चित रूप से अवनीश चावला जी से मिलेंगे। और तीन रोड का जो डीपीआर में रह गया है, टिकारी शहर का जो रोड ख़राब हो गया है, उसको बनवाया जाएगा तुरंत। और चौथा रोड का भी सर्वे हम ऑर्डर कराएंगे बनाने के लिए। और टिकारी में आप देख रहे हैं कि कितना विकास हुआ है, वह बात मैं आपको बता रहा हूँ। आप जाके देखिए, जब हम चुनाव हार गए सब चीज़ रुका हुआ था, तो आपका एक स्टेडियम पूरे बिहार में सरकार का था कि ब्लॉक में स्टेडियम होगा, तो कोंच टिकारी में स्टेडियम हम 2006 में ही बनवा दिए थे, सात में, लेकिन थोड़ा टूट गया था, जिसका जीर्णोद्धार अड़तालीस हज़ार रुपया हमने अड़तालीस लाख सैंक्शन करा के जीर्णोद्धार करवाए हैं।
बिल्कुल।
अब मैं समझता हूँ कि इस महीना के आखिरी तक आखिरी तक उसका उद्घाटन होगा। अधिकतम बढ़िया, अधिकतम अच्छा से अच्छा स्टेडियम हमने उसको जीर्णोद्धार करवाया है, बनवाया है, अच्छा बनकर तैयार हो गया है। रहा बात फिर टिकारी टाउन में, तो बस स्टैंड का बस स्टैंड का भी काम जोरों शोरों से लगा हुआ है। ऑक्सीजन प्लांट वहाँ बना, बस स्टैंड बना, अशोक सम्राट भवन जो बारह बरस से लंबित था उसको हमने रेट रिवाइज करा करके पुनः टेंडर निकलवाया, उसका काम वहाँ लगा हुआ है। तो सम तो अशोक सम्राट भवन हुआ, स्टेडियम हुआ, आपका बस स्टैंड हुआ, सारा काम जोर शोर से वहाँ लगा हुआ है। बनाने
आप पे ये आरोप लगते रहा है कि जब आप मंत्री भी थे और वर्तमान में आप विधायक भी हैं, तो आप पे ये आरोप लगा कि जो भी अगर पॉलिटेक्निक कॉलेज की बात की जाए या आईटीआई कॉलेज की बात की जाए तो आपने उन एरिया में ले गया जिस एरिया में मतलब अगर बात की जाए तो फॉरवर्ड समाज के लोग थे, ऐसा आप पे आरोप भी लगाया गया। अगर पॉलिटेक्निक कॉलेज की बात की जाए तो निमसर में आप ले गए, अगर बात की जाए तो आईटीआई का तो तेतरिया ले गए, तो आप पे लगातार आरोप भी ये लगता रहा कि पिछड़े समाज के लिए उत्थान के लिए अनिल बाबू काम नहीं किए हैं। क्या आपको ऐसा लगता है ये आरोप सही है?
आप खुद सर्वे कर लीजिए कि जहाँ पॉलिटेक्निक कॉलेज बना है, निमसर गांव में नहीं बना है। निमसर के एक डेढ़ किलोमीटर दूर एक गांव है मखदुमपुर।
हम्म।
मखदुमपुर में आप पता कर लीजिए कि वहाँ पच्चीस चालीस घर भूमिहार हैं। नाइन्टी परसेंट लोग कौन लोग हैं, नाइन्टी परसेंट किस समुदाय के लोग हैं, उस पंचायत के अगल बगल कौन लोग हैं। और संस्था बनता है, एक जाति के बच्चे पढ़ नहीं सकते हैं, और तो पूरे बिहार के यहाँ सुविधा यह हो गया कि जो क्षेत्र के लड़के थे अब वो चॉइस में भरते हैं तो उनको मखदुमपुर पॉलिटेक्निक प्रथम प्राथमिकता मिलता है। आपको जानकारी है कि आईटीआई बनाने के लिए, पॉलिटेक्निक बनाने के लिए पाँच एकड़ ज़मीन मिनिमम चाहिए था।
बिल्कुल।
पाँच एकड़ ज़मीन का हमने पूरा सर्वे कराया तो मखदुमपुर टाण पर वो ज़मीन था आपका गैर मजरुआ, जिसमें हम लोगों ने पॉलिटेक्निक कॉलेज बनवाया। तेतरिया में तो बाध्यता थी, तेतरिया के लोग भी नहीं चाहते थे कि बनाए पॉलिटेक्निक आईटीआई बने।
हम्म।
तेतरिया में चूँकि सरकार का वहाँ भूमि लैंड दस एकड़ था, आज भी पाँच एकड़ बचा हुआ है, आज भी कुछ दूसरा से हो सकता है। ये तेतरिया बनने से तेतरिया के लड़के नहीं ना पढ़ेंगे तो दूसरे जगह के लड़के पढ़ेंगे।
नहीं, बिल्कुल।
तो यह सब तो आरोप वही लगाते हैं जो विकास नहीं करते हैं, काम नहीं करते हैं, जिनको काम में रुचि नहीं है, जात पात में रुचि है। इसमें जात से कहाँ संबंध हुआ? अब बताइए, जहाँ पर तेतरिया गांव है उसके अगल बगल कौन गांव है? छोटा सा गांव तेतरिया है, जहाँ डेढ़ सौ पौने दो सौ वोट मिलता है, छोटा सा गांव है।
शूद्र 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 एरिया।
वहीं पर तेतरिया में यहाँ वहाँ देखिए तो सब दलित बस्ती है, दलित गांव के लोग हैं। तो इस तरह से आरोप लगाना तो बहुत आसान है। मैं उस काम में नहीं लगा हूँ कि जात पात किया जाए। हम काम में विश्वास करते हैं, काम करते हैं, काम अच्छा से हो, विकास हो, हमने विकास के लिए हम काम करते हैं और इस तरह कभी कुछ सोचते भी नहीं हैं।
ये थे हमारे साथ टिकारी विधानसभा के विधायक अनिल शर्मा जी, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि डुमरसन से लेकर के बेलहड़िया की जो सड़क की स्थिति है मैंने उसको देखा है और बाकायदा इसके लेके मैंने अपने विभाग के लोगों से भी ये कहा है कि जल्द से जल्द उस सड़क का निर्माण करवाया जाए और इसका दो से तीन दिन में टेंडर हो जाएगा और दो से तीन दिन के बाद जो है उस सड़क के कार्य जो है सुचारू रूप से शुरू हो जाएंगे। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें ek news 24। कैमरामैन जैकी के साथ मैं मनीष, पटना।